अब हम समझेंगे वो रास्ता जो रास्ता हमें विपरीत से विपरीत वातावरण में भी तनाव मुक्त रखता है। तो ऐसा रास्ता हमें समझना होगा, जीवन के साथ जोड़ना होगा। मैं फिर कहता हूं, इसे जोड़ना कोई कठिन काम नहीं है, बस केवल अपने भीतर लाफिंग बुद्धा बनाते हुए ज्ञान दशा और मुस्कान दशा को भीतर उतारने की जरूरत भर है। और ऐसा करने के लिए मानसिक शांति, मधुरिम संबंध और निष्पाप जीवन जीने के तीन स्वर्णिम सोपान। आज हम पहला स्वर्णिम सोपान लेते हैं और वो पहला स्वर्णिम सोपान है जीवन को बड़ी सहजता से जियो। पहला सोपान यही है सहजता का सिद्धांत। विपरीत परिस्थिति आए या चाहे किसी भी तरह की स्थिति क्यों ना बनती चली जाए, पर अपने आप को जो व्यक्ति सहज रखना सीख लेता है वो अगले के द्वारा डाले गए कूड़े के डिब्बे से कभी भी प्रभावित नहीं होता। सहज, ये कहना जितना सरल है, इसको जीना उतना ही चुनौतीपूर्ण है। केवल एक मंत्र, जीवन को बड़ी सहजता से जियो। ये मंत्र मैंने बहुत बहुत साल पहले एक छोटी सी कहानी पढ़ करके सीखा था। जापान की जो जैन स्टोरी होती है, वो स्टोरी पढ़ करके मैंने ये सद्गुण बहुत बहुत साल पहले अपने जीवन के साथ जोड़ा था। और सच्चाई ये है कि मेरी मानसिक शांति और आध्यात्मिक प्रगति में जिन जिन सिद्धांतों की भूमिका है, उन भूमिकाओं में एक भूमिका है सहजता की। बहुत बहुत साल पहले मैंने ये किताब पढ़ी थी और उसमें जैन कहानियाँ जो थी, उसमें से एक कहानी कि कोई व्यक्ति जिसके मन में जिज्ञासा होती है कि वह आत्मज्ञान को हासिल करे, तो पूछा जाता है, भाई मैं किसके पास जाऊं जिसके पास जाने से मुझे मेरे जीवन का सत्यबोध प्राप्त हो सके। तो कईयों के पास वो गया होगा पर संतुष्ट न हुआ। आखिर में एक ने उससे कहा कि तुम एक काम करो, वो अमुक मठ में बड़ा ज्ञानी संत है, तुम उनके पास जाओ और वो शायद तुम्हें कुछ ध्यान की गहराइयां सिखा दे, बता दे। तो वहां जाता है, वो दिन भर वहां रहता है, रात भर वहां रहता है, पर देखता है वो जिसके पास कुछ सीखने के लिए आया है, ना तो उसने एक मिनट प्रार्थना की, ना कभी बैठकर ध्यान किया। बोले ये आदमी ना तो कोई शास्त्र पढ़ रहा है, मैं इससे क्या पूछने आया हूँ और क्या सीखने के लिए आया हूँ। भाई आपकी साधना क्या है? कहते भाई मेरी साधना तो बहुत छोटी सी है। बोले क्या? बोले जब मुझे भूख लगती है तो खाता हूँ, जब प्यास लगती है तो पानी पीता हूँ, और जब नींद आती है तो सो जाता हूँ, बस मेरी केवल यही साधना है। ये आदमी मैं इसे साधना का पथ सीखने के लिए आया और ये कहता है जब भूख लगती है तो खाता हूँ, प्यास लगती है तो पानी पीता हूँ, और नींद आती है तो सो जाता हूँ। तो बोले कि अब इससे मैं क्या सीखूं? बोले इसमें साधना क्या हुई? बोले अच्छा ठीक है मैं तुम्हें समझाता हूँ, पर पहले एक काम करो, खाना वाना खा लो, आए हो इतनी दूर से, पहले बैठ के खाना खा लो। अब वो जब खाना खा रहा था तो उसके मन में बड़े बड़े प्रश्न और उधेड़ बुन चल रही थी। जब खाना खा करके वो उठ गए तो उसने पूछा, महाराज इसमें आपकी साधना क्या हुई? बोले मेरी साधना यही है कि मैं जो काम करता हूँ एक मन से करता हूँ, दो मन अपने पास नहीं रखता। जब मैं खाना खाता हूँ तो केवल खाना खाता हूँ, और जब पानी पीता हूँ तो केवल पानी पीता हूँ। मैं पानी पीते समय कुछ और नहीं सोचता, और जब नींद लेता हूँ तो गहरी नींद लेता हूँ, तब मैं अपने मन को इधर उधर नहीं जाने देता, बस यही मेरी साधना है। बोले खाना खाते हो तो? बोले मैंने भी तो खाना खाया, मैं कोई इधर उधर थोड़ी भटक रहा था। बोले सोच, तू कह रहा है कि तूने केवल खाना खाया, पर बता कि जब तू खाना खा रहा था उस समय तेरा मन कहाँ कहाँ भटक रहा था, तू मेरे खिलाफ नहीं सोच रहा था? बोले हाँ मैं आपके खिलाफ सोच तो रहा था। बस बोले मेरी साधना केवल ये है कि जब मैं जो काम करता हूँ पूरे मन के साथ करता हूँ, बस यही मेरी साधना है। जो व्यक्ति जितना दूसरों से अपेक्षा रखता है उसकी सहजता उतनी ही ज्यादा खंडित होती है। क्रोध कब आता है? जब हमारी अपेक्षाएं पूरी नहीं होती या जब हमारी अपेक्षाएं उपेक्षित हो जाती हैं, तब तब हमें गुस्सा आता है। सहज पथ पर चलने वाला व्यक्ति कभी किसी दूसरे से अपेक्षा नहीं रखता, क्योंकि उसे पता है कि अपेक्षाएं तो कभी भी उपेक्षित हो सकती है। अपेक्षाएं पालने पर ही अंदर से आदमी असहज होता है, क्योंकि अपेक्षाएं जरूरी नहीं है कि वो पूरी हो, जरूरी नहीं है कि अपेक्षाएं हमेशा सम्मान लेकर के आए, अपेक्षा उपेक्षित भी हो सकती है।
तो सहजता का सिद्धांत हमें सिखाता है कि वो दूसरों से अपेक्षाएं नहीं रखता, वो सहज जीता है। सहजता के पथ पर चलने वाला व्यक्ति जानता है कि प्रकृति की व्यवस्था है कि यहां पर कभी अनुकूलता आती है और कभी प्रतिकूलता आती है। सहजता का पथ चलने वाला व्यक्ति जब भी वृक्ष के नीचे बैठता है तो दो पत्ते ऊपर से आके नीचे गिरते हैं और उन गिरते हुए पत्तों को देखकर वो बोध प्राप्त कर लेता है, ये आत्मज्ञान हासिल कर लेता है, ये सत्य बोध वह समझ जाता है कि आखिर तो पत्ते झड़ेंगे ही। यहाँ कभी अनुकूलता होती है और यहाँ कभी प्रतिकूलता होती है, यहाँ कभी सुखद स्थिति बनती है, यहाँ कभी दुखद स्थिति बनती है। यहाँ वही पत्नी अनेक बार प्रभु का वरदान नजर आती है। व्यक्ति वही है, समझ का फर्क है, पर जो व्यक्ति परिस्थितियों में सहज रहना सीख जाएगा, समझ लेना उस व्यक्ति ने अध्यात्म के पथ की तरफ बढ़ने का पहला माइलस्टोन, पहला मील का पत्थर उसने आत्मसात कर लिया, और वो पथ है सहज। खास तौर पर यह सहजता का सिद्धांत तो जोड़ रहा हूं परिस्थितियों के लिए। मैं बार-बार प्रकृति के सानिध्य में बैठ बैठ करके, प्रकृति के सानिध्य में वृक्षों के नीचे गुफाओं में जाकर जब मैंने साधना की तो वहां से यही तो सत्य समझ करके आया कि प्रकृति का नियम ही है परिवर्तन। और मैं मानकर चलता हूं परिस्थितियां भी बदलती हैं, व्यक्ति का स्वभाव भी बदलता है, व्यक्ति का मेरे प्रति रहने वाला बर्ताव भी बदलता है, क्योंकि परिवर्तन ही प्रकृति का गुणधर्म है। जैसे हर व्यक्ति का अपना व्यक्तित्व होता है, ऐसे प्रकृति का अपना व्यक्तित्व है। और प्रकृति का व्यक्तित्व ये है कि प्रकृति हमेशा परिवर्तनशील रहती है। कभी बसंत, कभी पतझड़, कभी गर्मी, कभी सर्दी, कभी धूप, कभी छांव, कभी दिन, कभी रात। बदल रहा है सब कुछ, यहाँ बदल रहा है। अपन भी याद करो ना, बच्चे थे, किशोर हो गए, जवान हो गए, कुछ लोग प्रौढ़ और कुछ लोग बूढ़े हो गए। बदल रहे हैं सब। कपड़े पहने हैं, नए कपड़े खरीद कर लाए, घिसाट लगी, पुराने होते चले जा रहे हैं। वस्त्र बदल रहे हैं, वस्तुएं बदल रही है, हालात बदल रहे हैं, लोग बदल रहे हैं, लोगों का हमारे साथ नजरिया, सोचने का तरीका और व्यवहार बदल रहा है। तुम लोगों के हिसाब से मत चलो, तुम सहज बनो। दूसरे वही देते हैं जो उनके पास होता है।
सहज, कबीर दास जी का एक दोहा, और वो दोहा है, सहज मिले सो दूध सम, मांगा मिले सो पानी, कहे कबीर वह रक्त सम जाम में खींचा तानी। चलो सब लोग बोल लो, सहज मिले सो दूध सम, मांगा मिले सो पानी, कह कबीर वह रक्त सम जामे खींचा तानी। सहज मिले सो दूध सम, जो सहज में मिल रहा है वो अपने लिए अमृत के समान है, वो दूध के समान है। जो सहज में मिल गया, जितना लाभ सहज में मिल गया वो दूध के समान, जितना यश सहज में मिल गया वो दूध के समान, बच्चों ने जितनी सेवा कर दी सहज में वो अपने लिए दूध के समान। पर बाकी आगे, सहज मिले सो दूध सम, मांगा मिले सो पानी। मांगने की जरूरत ही मत समझो। क्या है? मांगा मिले सो पानी। अगर अपना पानी उतारना है तो मांगने का काम चालू करो। लोग समझते हैं सबसे अच्छा धंधा आओ करे चंदा। और मैंने तो जीवन का उसूल बना रखा है, कभी किसी से मांगना ही नहीं। हमारे पास अमीर लोग बड़े आराम से आ जाते हैं। देश के बड़े-बड़े अमीर लोग हम लोगों से जुड़े हुए हैं और वो हमसे संपर्क करते हुए, हमारे पास आते हुए जाते हुए कभी एक परसेंट भी उनको सोचने की ज़रूरत नहीं रहती, क्योंकि उनको पता ही ये वो बाप जी हैं जो कभी किसी से कुछ मांगते नहीं हैं। मांगा मिले सो पानी। मांगना सबसे बुरा काम है। इसलिए कई समझदार लोग समाज में ऐसे होते हैं जो समाज में अगर कोई ट्रस्टी बनना हो तो बन जाएंगे, पर वो कहते हैं मांगने वाला काम हम नहीं करेंगे। जिसको लगाना है वो आएगा, लगा जाएगा तो हम उसमें ज़रूर अपनी सेवाएं दे देंगे, पर हम कभी किसी घर पर मांगने नहीं जाएंगे। कोई व्यक्ति मांगने जाता है तो मांगना बहुत मुश्किल काम है। भाई मांगना तो बहुत मुश्किल काम ही है, ये किसने कहा कि ये सोरा काम है? मुझे ऐसा लगता है मांगना ये अलग चीज़ हो गई और जो कार्य होता है उसकी जानकारी देना अलग चीज़ हो गई। कि जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर ये बिल्डिंग बन रही है और समाज के यहाँ पर पचास लोग इकट्ठे हैं, भाई यहाँ पर ये समाज ने भवन का निर्माण करने का निर्णय लिया है, जिसके अपने पुण्य लाभ लेने के सद्भाव हों वे लोग अपना लाभ ले लें। ये तो बहुत उत्तम कार्य है, पर अब एक एक घर में जाना, अगले पर दबाव डालना, तो भाई ठीक है, एक बार दबाव डाल दोगे, पर दूसरी बार जब वो आपको दूसरे देखेगा ना, तो उसके दिल में मांगने वाले लोगों के प्रति पॉजिटिव भाव नहीं बनेंगे। सहज मिले सो दूध सम, मांगा मिले सो पानी। हमारा तो मानना यही है कि तुम अपनी नौका उसके भरोसे छोड़कर तो देखो, वो बिना पतवारों के भी तुम्हें पार लगा देता है। अनेक अनेक अमीर लोग कहते रहते हैं, बाप जी आप हमें कुछ सेवा तो बताते नहीं है, कोई आदेश तो देते नहीं है। भाई कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत आराम से भगवत कृपा से, प्रभु कृपा से, अरिहंत प्रभु कृपा से बड़े आराम से जिंदगी का स्वर्ण रथ चल रहा है। कभी कुछ आदेश देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। अब उसी का ये परिणाम है कि कभी किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे ही कोई काम आता है, हाथों हाथ दस लोग खड़े ही मिलते हैं। जैसे कभी कोई काम आता है, हाथों हाथ वो वहाँ पर उसी समय पूरा का पूरा हो जाया करता है। सहज मिले सो दूध सम, मांगा मिले सो पानी, कह कबीर वह रक्त सम जामे खींचा तानी। जिसमें खींच तान चलती रहती है, जिसमें माथा फोड़ी चलती रहती है, वो किसके समान है? रक्त के समान है। छाती कूटा, माथा फोड़ी, भागा दौड़ी, हाथा जोड़ी करनी पड़े, वो वाला काम नहीं करना। कहे कबीर वह रक्त सम जामे खींचा ताणी, जिसमें खींच तान चलती रहती है। कुल मिलाकर के जामे खींचा ताणी चलती है, पिता और पुत्र खींचा ताणी चलती है। प्यार से साथ में रह सको, साथ में रह लो। रोज रोज का टेंशन काम का नहीं होता है। सहज जीवन जियो, माथा फोड़ी से फ्री हो जाओ, कपड़े सहज पहनो, कहीं जाओ सहज जाओ, बहुत ज़्यादा डेकोरेशन करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी बेटी की शादी है, सहजता से करो ना। एक बेटी और बेटे का ब्याह करने के लिए वो तीन दिन, हाँ साहब बहुत जोरदार करिया, बहुत जोरदार करिया, केवल ये लाइन सुनने के लिए तुमने अपने पिछले चार साल तक कमाया हुआ सारा धन केवल दो दिन में खर्च कर डाला। अपनी भाई तुम्हारी बेटी है, तुम्हें अपनी बेटी का घर बसाना है, बसा दो, अच्छी बात है ये। अब उसके लिए इतना डेकोरेशन करने की कहाँ जरूरत है? अब बताओ, अभी ये कोरोना काल चल रहा है, गवर्नमेंट ने नियम बना दिया है कि पचास लोग शादी में जा सकते हैं। शादी हो रही है कि नहीं? सहज मिले सो दूध सम, मांगा मिले सो पानी, कहे कबीर वह रक्त सम जामे खींचा तानी। माथा फोड़ी में हाथ मत डालो, सहज जीवन जियो। भोजन को सहजता से लो, स्वाद को सहजता से लो, भोजन में होने वाला कम नमक, ज़्यादा नमक, कम मिर्ची, ज़्यादा मिर्ची, इसको लेकर के माथा फोड़ी, छाती कूटा, वो मत करो भाई, आका उका मत करो, ठीक कर लो, क्या दो इसमें नमक ज़्यादा पड़ गया, पर उस नमक को लेकर के घर का वातावरण नेगेटिव, दूषित और कलुषित मत बनाओ भाई। इसमें नमक ज़्यादा पड़ गया, थोड़ा इसमें दही डाल दो, ठीक कर लो इसको, थोड़ा ठीक कर लो, पर उसको लेकर के घर के वातावरण को इतना व्यग्र और उग्र बना लेना, ये इंसान की नासमझी है। और जब जब आदमी इस तरह की नासमझी करेगा तब तब मानसिक शांति भंग, तनाव हम पर हावी, क्रोध हम पर हावी, रिश्तों में खटास, हमारा इम्यून पावर कमजोर, भूख मर गई, हार्ट पर लोड आ गया, पेट की नसें खिंच गई, खाना पीना छूट गया, मन खराब हो गया, तो कुल मिलाकर के सारा नेगेटिव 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 वातावरण तो बना। जीवन में पॉजिटिव जीवन जीना चाहिए और पॉजिटिव जीवन जीने का पहला फलसफा यही है, कोई कुछ शब्द बोल दे सहजता से लो, कोई कोई हल्का व्यवहार कर दे सहजता से लो, कोई सम्मान दे दे सहजता से लो, कोई अपमान भी कर दे तब भी सहजता से लो। मुझ पर इस सहजता का बहुत बड़ा असर पड़ा है, बहुत प्रभाव रहा है, इसलिए मैं इस पर जोर देकर आप लोगों को समझा रहा हूँ, निवेदन कर रहा हूँ, प्रेरित कर रहा हूँ। मैंने कहा, मेरी माँ को मैंने देखा वो हमेशा बहुत सहज रहती थी। उन्होंने दीक्षा ले ली, संत जीवन ले लिया, तब भी हमेशा सहज रहती थी। मैंने सहजता का गुण उनसे सीखा। मुझ पर सहजता का ये गुण जिस दूसरे व्यक्ति का मुझ पर असर पड़ा वो थे मेरे नाना जी। बहुत बड़े ज्ञानी व्यक्ति थे, बहुत बड़े विद्वान आदमी थे, जो चलती फिरती लाइब्रेरी थे और जिन्होंने अपने जीवन में दस हजार से ज़्यादा लेख लिखे, इतिहास, पुरातत्व, इन सारे विषयों में वो राष्ट्रीय स्तर के विद्वान माने जाते थे। पर मैं आपको ये बता रहा हूँ उनकी सहजता का गुण, ये सहजता का गुण एक बार ऐसा हुआ, हो सकता है मैं उस समय नौवीं या दसवीं में पढ़ता रहा हूँगा, वो इतने सहज, इतने शांत, हमने कभी ज़िंदगी में उनको ऊंची आवाज़ में बोलते हुए नहीं देखा, टेढ़ा शब्द बोलते हुए नहीं देखा, माथा फोड़ी करते हुए कभी नहीं देखा। वो हर समय अपने स्वाध्याय करते थे, लिखाते रहते थे, अपनी सामायिक में बैठे रहते थे। सुबह तीन बजे जगते और सुबह साढ़े नौ बजे सुबह का दूध पानी लिया करते थे। इतनी वो छः छः सामायिक में बैठे रहते थे। तो एक बार क्या हुआ कि हम लोग सप्ताह में संडे संडे ननिहाल में सभी बहन बेटियों को बुलाया जाता था, तो हम संडे संडे वहाँ जाते थे। तो एक बार मेरी एक मामी जी ने, हमारे नाना जी उधर में बैठ के खाना खा रहे थे, तो बोले ये केला उनको दे के आ जाओ। अरे वो हरे रंग का केला, कच्चा रगस दिखने वाला केला, और वो मुझे अंदर दिया गया। बोले जाओ, बोले कि जाओ ये नाना सा को परोस दो। तो मैं वो केला लेके गया। अब मैं सोचा अरे कच्चा रगस केला, और मेरे नाना जी की उम्र होगी पचहत्तर अस्सी साल की, और मैं कच्चा केला उनको ले जाके कैसे परोसूँ, पर मुझे तो, मैं तो टाबर था, उनको ले जाके वो केला उनको परोस दिया। मैं उनकी उस सहजता का, उस समता भाव का अभिनंदन करूंगा, क्योंकि उस बात का मुझ पर असर पड़ा, और असर ये पड़ा, उन्होंने आराम से वो केला लिया, वो बड़ी मुश्किल से केला छिला गया, पूरा छिल भी नहीं पाए, पर नाना जी ने बिना कोई ननु नच किए, बिना कोई आपत्ति किए, बिना कुछ कहे, वो बड़े आराम से चबा चबा के वो केला पूरा खा लिया। वो मेरे बचपन की बात है, पर मुझ पर उनकी सहजता का असर आ गया और मुझे लगा यह है सामायिक, यह है साधना, यह है व्यक्ति के जीवन का आध्यात्मिक गुण।